इस वीडियो में देखेंगे कि जावा को यूज करके कैसे TCP Communication कर सकते हैं। इसके लिए एक क्लाइंट बनाएंगे जो हर दो सेकंड के बाद एक मैसेज सर्वर को भेजेगा और फिर सर्वर उस मैसेज को रीड करके एक मैसेज क्लाइंट को भेजेगा। इस वीडियो में हम Step wise Step देखेंगे, तो इस वीडियो को मिस नहीं करिएगा। तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Wireshark से हम लोग लैन पैकेट को देख सकते हैं। Wireshark को डाउनलोड करने के लिए हम लोग इस साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे विंडोज़ इंस्टॉलर 32 बिट या 64 बिट और मैक इंस्टॉलर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। न्यू प्रोजेक्ट बनाते हैं जावा TCP Tutorial के नाम से। फिर इस फाइल को डिलीट कर देते हैं और नई क्लास बनाते हैं सर्वर के लिए और क्लाइंट के लिए नई क्लास बनाते हैं। वेरिएबल्स को इनिशियलाइज करते हैं। सबसे पहले जो मैसेज भेजना है उसको पहले इनिशियलाइज कर देते, देते हैं। मैसेज के साथ मैसेज काउंटर भी भेजेंगे तो मैसेज काउंटर भी वेरिएबल बना लेते हैं। और सर्वर की आईपी 127.0.0.1 यूज करेंगे लूप बैक में। सर्वर का पोर्ट 5061 डाल देते हैं। बफर का साइज 1600 डाल देते हैं। मेन के अंदर कंस्ट्रक्टर कॉल कर देते हैं और कंस्ट्रक्टर बना भी देते हैं। फिर अब बाइट एरे बना देते हैं बफ साइज का। सर्वर सॉकेट बना देते हैं। इसके अंदर ex dot print stack trace add कर देते हैं और फिर बाइंड कॉल कर देते हैं।
सर्वर पोर्ट पे। फिर सॉकेट निकालते हैं सर्वर सॉकेट का एक्सेप्ट मेथड कॉल करके क्लाइंट के लिए। फिर प्रिंट डाल देते हैं यहाँ पे क्लाइंट कनेक्ट हो गया है। फिर जो क्लाइंट कनेक्ट हुआ है उसका पोर्ट यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं। फिर इनपुट स्ट्रीम और, और आउटपुट स्ट्रीम गेट कर देते हैं सॉकेट से। फिर अब जो मैसेज आया है उसको गेट करते हैं इनपुट स्ट्रीम से। इनपुट स्ट्रीम का यहाँ पे रीड मेथड कॉल करेंगे। ये रिसीव्ड मैसेज साइज चेक कर लेते हैं यहाँ पे, अगर माइनस वन है तो कनेक्शन में प्रॉब्लम है, ये कनेक्शन लॉस्ट हो गया है, यहाँ से ब्रेक कर देते हैं। और यहाँ पे मैसेज जो आया है उसको प्रिंट करते हैं। जो मैसेज का साइज है वो रिसीव्ड मैसेज साइज है। फिर यहाँ पे मैसेज बन गया है जो उसको प्रिंट कर देते हैं उसकी लेंथ के साथ। अब पैकेट्स भेजते हैं आउटपुट स्ट्रीम को यूज करके। जो मैसेज हम लोग को भेजना है, मैसेज के साथ काउंटर भी भेजेंगे हम लोग। फिर काउंटर को इंक्रीमेंट कर देते हैं। यहाँ पे काउंटर को इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देते हैं। फिर मेन के अंदर कंस्ट्रक्टर कॉल कर देते हैं और कंस्ट्रक्टर बना देते हैं। फिर ये यहाँ से पे, पेस्ट कर देंगे यहाँ पे। फिर यहाँ से ये कॉपी कर लेते हैं। फिर यहाँ पे कनेक्ट करते हैं सर्वर पे। यहाँ पे कनेक्ट एड्रेस डालना होगा सर्वर की आईपी और पोर्ट।
यहाँ पे ex dot print stack trace, फिर यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं कि क्लाइंट कनेक्ट हो गया है और ये कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पेस्ट कर देते हैं। यहाँ प्रिंट चेंज कर देते हैं। फिर अब यहाँ पे टाइमर बनाते हैं जो हर दो सेकंड पे मैसेज भेजेगा सर्वर को। इस वेरिएबल को टू सेकेंड इनिशियलाइज कर देते हैं। यहाँ पे टाइम आउट इवेंट कॉल कर देते हैं। यहाँ पे फंक्शन बना देते हैं टाइम आउट इवेंट नाम का। यहाँ पे आउटपुट स्ट्रीम से मैसेज भेज देते हैं। आउटपुट स्ट्रीम को चेक करने के बाद फिर टाइमर को स्टार्ट कर देते हैं। फिर रन करते हैं सर्वर को और क्लाइंट को। यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज आने लगा है सर्वर और क्लाइंट दोनों से। यहाँ पे Wireshark में भी देख सकते हैं मैसेज को। Thanks for watching.